जेम को पॉपुलराइज किया, जेम में सेवाओं को भी और अधिक बढ़ाने का प्रयास किया, जिस पकार से हमें केंद्र सरकार के सभी मिनिस्ट्री से और सभी PSU से सहयोग मिला, सभी जगह पे यह भावना चेतना जग गई है, कि जेम से खरीदने में पैसा भी बचता है, लगब 35,000 क्रोड अभी तक बच चुके हैं, ऐसा अनुमान है जो 3,5,5 क्रोड का, आस-पास जो अभी तक व्यापार हुआ है, जेम में गवर्मेंट प्रक्योर्मेंट हुआ है, उसमें 35,000 क्रोड टैक्सपेर्स का पैसा बचाएं, और 2,00,000 क्रोड का किर्तिमान वास्तव में सरल नहीं था, अखेर पूरी संस्थाई, 17-18 में जो 5,800 क्रोड कर रही थी, 5 साल के भीतर 2,00,000 क्रोड तक जाना, ये दर्शाता है कि ये सफल प्रयोग प्रदानमंत्री मुदी जी करा, पारदर्श्टा भी है, इसमें सरलता भी है, इसमें बड़े पैमाने पे, लोगों को जानकारिया मि इफ्रमेशन मिल जाती है कि क्या-क्या ओप्शन्स हैं, बेचने वाली संस्थाईं देश बर में कोने-कोने से बेचती हैं, पीछे माने प्रदानमंत्री जी ने पताया था, कि एक बार प्रदानमंत्री के कारलेकों को दो थरमस करीद ने, उन्होंने जैम में डाल दिया, त कामिल नाडू में, जो शायद ये बनाता था थरमस, महिला अंट्रेपेनर की, उन्होंने उसमें बिड किया जैम में, और उनको वो ओडर मिला, प्रदानमंत्री कारलेका ओडर, चैन्ने की महिला उद्योजक को सीधा पहुचा, और उनको आज गर्व है कि उन्होंने अपने प्रदानमंत्री के यहां पे पहुचाया और उसी में उनकी एक पेकार से ब्रैंडिंग और बिजनेस डिवेलोप्मेंट भी उससे उन महिला अंट्रेपेनर्स के लिए मैं सबता हूँ, अच्छा रहा हूँ.